नमस्कार फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे sendha namak khane ke fayde और नुकसान के बारे में, और इसके साथ साथ जानेंगे कि किन लोगों को सेंधा नमक का सेवन नहीं करना चाहिए या किस कंडीशन में सेंधा नमक का सेवन करना नुकसानदायक होता है। इस बारे में जानेंगे कि मेनली हम जो नमक यूज करते हैं, हमारे घरों में जो नमक यूज होता है वो दो तरह का होता है, एक सफ़ेद नमक और दूसरा सेंधा नमक। सफ़ेद नमक होता है वो समुद्र के पानी से तैयार किया जाता है और सेंधा नमक पाकिस्तान में सिंधु नदी के पास का जो हिमालय का एरिया है वहाँ चट्टान के रूप में पाया जाता है। एक तरह का एक खनिज पदार्थ है, इसका दूसरा नाम लाहौरी नमक भी है। अगर कंपोजिशन की बात करें तो सेंधा नमक में पचासी परसेंट यानी कि पचासी परसेंट सोडियम क्लोराइड होता है और शेष जो पंद्रह परसेंट होता है उसमें मिनरल्स होते हैं, iron, copper, zinc, iodine, manganese, magnesium, इस तरह से लगभग चौरासी मिनरल्स होते हैं। नेचुरली जो बानवे तरह के मिनरल्स पाए जाते हैं उसमें चौरासी तरह के मिनरल्स इस सेंधा नमक में पाए जाते हैं और ये सभी हमारे बॉडी के लिए जरूरी होते हैं। लेकिन जो सफेद नमक होता है इसमें सत्तानवे परसेंट सोडियम क्लोराइड होता है और बाकी के तीन परसेंट में भी बाहर से जो तत्व मिलाए जाते हैं थोड़ी बहुत मात्रा आयोडीन की होती है। और सफेद नमक में मुख्य रूप से दो ही मिनरल होते हैं, जबकि सेंधा नमक में चौरासी तरह के मिनरल्स होते हैं। हाँ, ये अलग बात है कि सफेद नमक में आयोडीन की मात्रा उतनी होती है जो हमारे बॉडी के लिए जरूरी है, लेकिन सेंधा नमक में आयोडीन की मात्रा बहुत कम होती है। लेकिन इसकी पूर्ति हमें अपने साग सब्जी अनाजों से हो जाती है, जो हम साग सब्जी खाते हैं तो उसमें उतनी आयोडीन की मात्रा होती है जितनी हमारी बॉडी के लिए जरूरी है। हाँ, कुछ एरिया हैं जहाँ के सॉइल में आयोडीन नहीं पाया जाता है, वहाँ के रहने वाले लोगों को आयोडीन की कमी हो सकती है क्योंकि वहाँ के जो फल हैं, सब्जियाँ हैं, उसमें आयोडीन नहीं होगा। आइए अब जान लेते हैं सेंधा नमक के फायदों के बारे में। तो सेंधा नमक का जो सबसे बड़ा फायदा है, जो पहला फायदा है वो है इंसुलिन का उत्पादन में हेल्पफुल होना। हमारे शरीर में मैग्नीशियम की कमी होने की वजह से इंसुलिन हार्मोन के लेवल में कमी आ जाती है, यानी कि इंसुलिन हार्मोन के सिक्रीशन के लिए मैग्नीशियम की जरूरत होती है और सेंधा नमक में मैग्नीशियम पाया जाता है। तो डायबिटीज की समस्या से जो लोग पीड़ित हैं उन्हें सेंधा नमक का सेवन करना चाहिए। एक चीज और है, डायबिटीज पेशेंट में इंसुलिन प्रतिरोध यानी इंसुलिन रेजिस्टेंस हो जाता है, उस केस में भी ये सेंधा नमक फायदेमंद होता है। दूसरा है हार्ट के पेशेंट वालों के लिए। जो भी हार्ट के पेशेंट हैं उन्हें सोडियम का सेवन नहीं करना होता है या कम करना होता है। और जो सफ़ेद नमक होता है उसमें सोडियम क्लोराइड बहुत ज़्यादा होता है, लेकिन सेंधा नमक में सोडियम इसमें भी होता है लेकिन उससे बहुत कम होता है, इसलिए हार्ट पेशेंट के लिए भी ये जरूरी है। इसमें पोटेशियम होता है जो हार्ट पेशेंट के लिए फायदेमंद होता है। तीसरा है, सेंधा नमक हमारे पाचन को बेहतर बनाता है और हमारे पेट को साफ रखता है। सेंधा नमक में कुछ ऐसे औषधीय गुण पाए जाते हैं जो हमारे पाचन क्रिया को, जो हमारे मेटाबॉलिज्म को फास्ट करते हैं, सही कर देते हैं, तो इससे पाचन सही होता है। इसके अलावा पेट में अगर गैस बनने, दर्द, ऐंठन जैसी समस्याएं होती हैं, उस केस में भी सेंधा नमक फायदेमंद होता है। सेंधा नमक में लैक्सेटिव गुण पाया जाता है जो हमारे पेट को साफ रखने में मदद करता है। चौथा फायदा है कि ये हमें साइनस में आराम देता है। सेंधा नमक के इस्तेमाल से साइनस की समस्या में आराम मिलता है। साथ ही अगर आपको सूखी खांसी है, गले में दर्द है, सूजन है, टॉन्सिल्स की प्रॉब्लम है, तो हल्का गुनगुना पानी में आधा चम्मच सेंधा नमक मिलाकर अगर उस पानी से गलगला करते हैं तो इससे आपको गले की सूजन, गले का दर्द, ये सब में राहत मिलता है। पांचवा फायदा है कि अगर किसी को गठिया की प्रॉब्लम है यानी ज्वाइंट पेन की या मांसपेशियों में दर्द है तो उसमें भी ये फायदेमंद होता है।
इसके अलावा इस नमक को खाने से यानी सेंधा नमक को खाने से स्ट्रेस की प्रॉब्लम में से निजात मिलती है, क्योंकि यह सेरोटोनिन और मेलाटोनिन हार्मोन का बैलेंस को बनाए रखने में मददगार होता है। आइए अब जान लेते हैं कि सेंधा नमक खाने से क्या नुकसान है। तो जैसा कि मैंने अभी आपको बताया कि सेंधा नमक में सोडियम क्लोराइड पाया जाता है। हाँ, ये अलग बात है कि सफ़ेद नमक से कम होता है, लेकिन इसमें भी 85 परसेंट सोडियम क्लोराइड होता है, जबकि सफ़ेद नमक में 97 परसेंट होता है। और सोडियम क्लोराइड यानी कि सोडियम का अगर हम ज़्यादा सेवन करते हैं तो ये हाई ब्लड प्रेशर में नुकसानदायक होता है, किडनी के प्रॉब्लम में नुकसानदायक होता है। इसलिए कोई भी नमक हो एक लिमिट में खाना चाहिए। पर डे के हिसाब से करें तो चार पाँच ग्राम से ज़्यादा नमक का सेवन नहीं करना चाहिए। एक चीज़ और, प्रेग्नेंट जो औरतें हैं उन्हें या पाँच साल से छोटे बच्चों को सेंधा नमक खाने से मना किया जाता है, इसलिए कि इसमें आयोडीन नहीं होता है और आयोडीन की कमी से गर्भ में शिशु का पूरा विकास नहीं हो पाता या फिर जो छोटे बच्चे हैं उनका मानसिक विकास नहीं होता। लेकिन हमें जितना आयोडीन चाहिए उतना आयोडीन हमें बाहर से मिल जाता है, इसलिए ये कोई टेंशन की बात नहीं है। गर्भावस्था में या छोटे बच्चे भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। आयोडीन की कमी से उतनी बीमारियां नहीं हो रही हैं जितने की आयोडीन की अधिकता के कारण हो रही है। ये थी एक छोटी सी जानकारी sendha namak ke fayde या नुकसान के बारे में। उम्मीद करता हूँ कि हमारी ये छोटी सी जानकारी आपको जरूर पसंद आई होगी। अगर हेल्थ टिप्स से संबंधित ऐसी जानकारी आपको पसंद है तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और हमारे वीडियो को लाइक और शेयर कर सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।